गुड मॉर्णी स्टूडेंट बेटा जी आज जेसी करांगे लेसन नबर फाइव साधे लेसन दा नाम है दा स्राउंड ते बेटा स्राउंड दा मतलुं दा कफन ठीक है एक कहानी है मुझसी प्रेम चंद जी दी ते एदे विच कहानी स्टन स्टार्ट है कि पहला ही वेख ल अंग्लेजी वेच लिखिया गया वा ते एव उन्ज शुद्ध जड़ी पंजाबी ओधे विच्छे जड़ी है मतलव कहानी लिखी गई ते बड़ी सिंपल जड़े वर्ड लेगे ने कोई एदे वेच ज्यादा डिफीगल्ट नहीं कि मतलव के उन्हों समझ नावे मतलब सारी हान जड़ी कानी बड़ी सोनी समझ जाओ जान दिया ते बेटा कानी शुद्ध कर देयां के अन्देने के सर्दी दी राद सी गीशु अपने पुतर माधव नाल हल की जही ते बुझ रही आगदे सामने अपनी चोंपडी दे बाहर बैठे सान माधव दी जवान पतनी चोंपडी दे अंदर सी जो के जनन दी पीडा पाव के बच्चा पैदा होंते जो पीडा औरतनु सैन करनी आपें दिया हान उन्ना दी पीडा दे कारके ओ चिला रही सी मतलब चिका मार रही सी ठीक है गीशु चमदा सी के माधव अंदर जाके अपनी पतनी धाहाल जाल पु नहीं देख साथा गीशु ने माधम नू खेता वीच काम करन वाले नीवी जाती दे लोक सान रही ॐ खेता में करन वाले बहुत ही मिडल कलास जड़े ही ओ लोक वाद धुनomasणे प्यो पुत्तर ने मतललो पिता ते पुत्तर ठीक है तईपシルク में जीперूमायर के बड़े मिश केने के जाजा की शी कार्वी कि फोड़े छे दाणे पाम की अनाज हुंदा था ओ काम ही नहीं कर दें भी फेर ही जए JULर्वी किसान ना नहीं पसे वापस नहीं चोरी करके तेलियम दे ते इससे तरह जड़ा ही अपना जड़ी पोख जड़ी मटालेंदे ही गिस्व चंदा सी की ओ अपनी पतनी बुधिया नू देखे आवे पर पुतर दे मानविच डार सी की जेकर ओ बुधिया नू वेखन अंदर जावेगा ता उस दा पता सारे पुन्यों ह्याइ आलू जड़ी ने अकले ही खालेगा थीक है करला जणा खालेगा यहा तोचके उसने अपने पिता कि उस्ने अपने पिता नू क्षा चेऊ लिया है जाहे का इक कर ओ उसने लेल दे लिख SPEAK तो कब्रा जाए वेगी ते मैंने चांदा कि पीडा दी हालत वीच ओह और कब्रावे क्योंकि उन बच्चा पैदा कर जा रही है ते ओधे कार कि उ कहनदा कि मैंने चांदा कि ओधी तकलीफ है जाए जाए तो कब्राता होर वाद जाए ठीक है विटा अगे कर देने कि मादम ने अपने पिता नो कि हा कि ए त पतनी बुद्धिया का देख्या कर दो नहीं कोशिश सी कि और सब प्रमात्मानी जीननों पैदा किता देख्याए वन्नू सब कुछ देवेगा इस गालदा मिननों विश्वासा के दोवें ही कोशिश सी थी दोना दी एक कोशिशी की और सब तुज जाद आद लुखांज ठीक जो दुआ लू खत्म होगे ता दो में आगदे अगे ही जड़े सोंगे सिवेर समय जो दुमाद चौंपड़ी दे अंदर गया था उसने वेकिया कि बुद्या मर गई है तो उसने एक मरे होई बच्चे नू जर्म दिता है उसने वेकि उन्ना ने उच्ची उच्ची रोना जड़ा ही शुरू कार दिता मतलब पखांड वाला रोना शुरू कार दिता तो आणड गवांड आए उन्ना दी वास सुनके तो उन्ना ने हम दर्दी करके जल्दी ही उत्तू चलेगे कि सब्सक्राइब कि इन जादा था, बुद्यार को पता है, कि एन्हां देख जान मगरूँ पिताने, तो पुतर दो में जमीदा कर चल गए, जेडा के उन्हां दुआ तो बहुत नफरत कर दा सी, क्योंकि उन्हां ने चोरी किती सी, तो बुद्धे तो वह तो दोड़ा है, मत आजला के तो उन्हान वापस नहीं करते ही इस करके सारी लोग के उन्हां को मौस्ट निन अफरत ही करते सी पर गिसु दे रूंदे हुए दस्या के पिछली रात मादव जी जड़ी पतनी है मार गी है ता ना चंदे हुए वी जमीदार नो तरसा गया तो उन्हें दोर पे देत ठीक है बाद विच गिसु ने पिंडवालियां तो भी सहताली परातना किती तो उन्हा को जड़े ही पांच रुपर कठे होगे तो यह कफण लें वास्ते जड़े ही बजार चल गे ते पिंडवालियां ने बास काट के मतल अर्थी बना देती मादव ते गिसु ने सोचिया क्योंके अर्थी समसान काल जड़ी है जड़ी अर्थी है वह समसान काल वेचें रात दे समय जड़ी ले जा के जानी है तो इसका के लोकाउन ने पता चलना कि अ क्य कि अन्दर चल गए उन्ना ने कुछ खान पीन दा समान तली होई जड़ी है मच्छी मगवाई दे मगवाई ते शरापिन बैठ गए मादम ने कि सुनु किया है कि जेकर लोग उन्ना पुच्छन गए कि कफण कि थे हैं तक ही सुने कि आ से उन्ना ने मिले इस तरह मादम जड़ा है इसा मादम ते कि सुने बहुत वधिया खाना खादाते राज के शराब भी पिती इस तो बाद जदू मादम ने कि सुनु पश्या कि बुद्धिया उन्नु कफण कि थो मिलेगा तांगी सुने उतर दिता है कि ओ लोग की ही मतलों द उन्ने मादम दाटी डपार गया दुना दा जदू गीसु ते मादम दा जड़ा है पुत्तर ते प्योधा ते डपार गया तो उन्नने बच्या खाना जड़ा ही एक भिखारी नु देता ते अपने जीवन वीच पहले वार उन्ना नु देन दा अनांद अनुभू होया क्यो अनुभू हो देखारन ही उन्ना नु बहुत ही ने मतलब उन्ना दी जड़ी जिन्दगी दी आस ही यो पेट पार के खावे तो पूरी होई है ठीक है ते विचारी फेर ओं फिर जादा केंदे कि वो सोच देहान कि ओ इस विचारी ओरत दे सारी उंबर फिर दोने सोच लाप देने पर उन्ना अपना लालश जादा है यह सोच के जड़ा ही मादव रोन लाग प्या ते गी सुने क्या कि उस नूता खुशी मनमनी चाही दी है क्योंकि ओहो विचारी दुनियान दे दुखा तो मुक्त हो गई है ताथ दो में गाउन ते नचन लगे लगन पेंदेने मत जरूर एक वारी सोन लेना ताँ जो तो पता लगजे किस तरीक के दिखानी है जाक यह दे विच के डिए के डियें गलना ही मैंशन करनी है ताँ जो हानों क्वर्शन अंसर कर मेंच कोई मुश्कल ना आवे ठीक है बेटा नेस्ट वीडियोस मिल दे हां टेक किया